महात्मा गान्धी के पोशाक प्रयोग। महात्मा गांधी ने खादी को न केवल आत्मनिर्भरता का प्रतीक बनाया, बल्कि ब्रिटिश मिलों में बने कपड़ों का विरोध भी प्रतिबिंबित था। 1888 में जब महात्मा गांधी कानून पढ़ने के लिए लंदन गए तो उन्होंने पश्चिमी सूट अपनाए और कमीज या कोट के साथ पहने जाने वाले अपने पारंपरिक कपड़े, धोती या पायजामा को छोड़ दिया। उन्होंने पश्चिमी पोशाक को अपनाया ताकि कोई उन पर हंसे नहीं। दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में वकालत करते हुए भी वे पगड़ी के साथ पश्चिमी सूट ही पहनते थे। 1915 में भारत वापसी पर वे कुछ वर्षों तक काठियावाड़ी किसान की वेशभूषा में रहने लगे। 1921 में उन्होंने घोषणा की कि वे कम से कम 31 अक्टूबर 1921 तक एक चद्दर के साथ एक छोटी धोती पहनेंगे, लेकिन ये पोशाक उनके जीवन भर की पोशाक बन गई। उनके लिए खादी शुद्धता, सादगी और गरीबी का प्रतीक थी और इसके साथ-साथ ब्रिटिश मिलों में बने कपड़ों को अस्वीकार करने का प्रतीक भी थी। खादी पहनना सबके बूते में नहीं था। महात्मा गांधी का सपना था कि पूरा राष्ट्र खादी पहने, पर उनके नक्शे कदम पर चलना सबके लिए आसान नहीं था। मोतीलाल नेहरू एक राष्ट्रवादी और एक सफल वकील थे। उन्होंने बेशकीमती पश्चिमी सूट त्याग दिया और हिंदुस्तानी धोती कुर्ता अपना लिया, परंतु ये खादी के बने नहीं होते थे। बाबा साहब अंबेडकर ने पाश्चात्य शैली के सूटों को कभी नहीं त्यागा। सरोजनी नायडू और कमला नेहरू जैसी प्रमुख महिला नेता भी सफ़ेद हाथ से बने मोटे कपड़े की जगह रंगीन व डिजाइनदार साड़ियाँ पहनती थीं।